नमस्कार बच्चों, इस वीडियो लेक्चर में हम लोग डिस्कस करेंगे क्लास एट्थ के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। और जो ये मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होने वाले हैं ये ज्योग्राफी के होंगे एमसीक्यूज़, ठीक है। और 15 एमसीक्यूज़ हम लोग लेके आए हैं और चैप्टर का नाम है industries of Jammu Kashmir and Ladakh. तो जम्मू कश्मीर और लद्दाख में जितनी भी इंडस्ट्रीज़ हैं उसके बारे में ये एमसीक्यूज़ इससे रिलेटेड हैं। और ये आपको जेके बोस मतलब जम्मू कश्मीर जो बोर्ड है सेकेंडरी एजुकेशन का, उसमें क्वेश्चंस इसके पूछे जाएंगे, ठीक है। ये सीबीएसई में क्वेश्चंस नहीं है, एनसीईआरटी में क्वेश्चंस नहीं है, लेकिन ये जेके बोस जो जम्मू कश्मीर बोर्ड है उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होने वाले हैं। तो क्वेश्चन नंबर वन देखिए, इसमें कहा गया in which year a state public sector unit J and K Industries Limited came into existence. तो आपको बताना है किस ईयर में जो पीएसयू एक आई और उस पीएसयू का नाम क्या था, Jammu and Kashmir industries limited, किस ईयर में एग्जिस्ट में आई। तो ए ऑप्शन दिया है 1962, B option is 1963, C option is 1964 and D option is 1965, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर है वो है option number B, that is 1963। Next question पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टू में देखिए कहा गया टिबेटियन, जो टिबेटन रग्स है, पश्मीना शॉल्स है, are the important handicraft in dash region. तो किस रीजन में ये दोनों वो जो ये जो दोनों आपके पास हैंडीक्राफ्ट्स हैं ये फेमस हैं, ये आपको इस क्वेश्चन में बताना है। तो फर्स्ट ऑप्शन दिया है Kashmir, second option is Jammu, third option is Ladakh and fourth option is Baramulla. तो इसका जो सही आंसर है that is Ladakh. तो Ladakh is the correct answer of question number two. Question number three देखिए, क्वेश्चन नंबर थ्री में कहा गया the art of carpet weaving to Kashmiris is the gift of dash Asia through caravans, ठीक है। तो देखिए जो कारपेट वीविंग आई कश्मीर में वो कहाँ से आई, मेनली क्वेश्चन में पूछा गया है, कारवान्स के थ्रू आई है, वो कहाँ से, सेंट्रल एशिया से आई थी। तो इसका आंसर हो जाएगा option number C. Question number four देखिए, इसमें कहा गया which type of industry is concentrated in the areas on the bank of Wular lake. तो देखिए वुलार लेक के बारे में बात पता होगा आपको कि ये जम्मू कश्मीर में है, ठीक है। तो आपको बताना है कि किस कौन सी ऐसी इंडस्ट्री है जो वुलार लेक के बैंक के तरफ सिचुएटेड है, ठीक है। और नियर आपको दो विलेजेस के नाम दिए हैं, वतलाब और साथ ही साथ चरार और बोतिंगो विलेज जो है, ठीक है, उसके पास कौन सी आपको पूछी गई इंडस्ट्री लोकेटेड है। तो यहाँ पर जो सही आंसर है वो है कॉटेज इंडस्ट्री, ठीक है। तो याद रखिएगा बोतिंगो विलेज है, चरार विलेज है, ठीक है। वतलाब की बात अगर करी जाए तो ये सब, और अगर यहाँ पे बात करी जाए वुलार लेक, तो ये सब किससे, कौन सी इंडस्ट्री से रिलेटेड है, तो कॉटेज इंडस्ट्री से ये सब रिलेटेड हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव है which of the following is known for its wicker willow. अब यहाँ पे कौन से ऐसा डिस्ट्रिक्ट है या ये कौन सी ऐसी जगह है जो विकर विलो के लिए बहुत ज़्यादा फेमस है, ये आपको इस क्वेश्चन में बताना है। ए ऑप्शन लद्दाख दिया है, बी ऑप्शन जम्मू दिया है, C option Kashmir and Kashmir is the correct answer, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, सी ऑप्शन सही हो जाएगा, that is Kashmir.
Next question is question number six. Question number six में देखिए कहा गया identify the correct statement about paper mache. तो पेपर मैशी के बारे में आपको बताना है करेक्ट स्टेटमेंट क्या है। तो फर्स्ट देखिए इसमें कहा गया it is a unique attractive and exclusive handicraft of Kashmir, बिल्कुल सही है, ठीक है। सेकंड ऑप्शन में दिया गया है paper and pulp are shaped into variety of decorative articles. जो पेपर होता है उसका पल्प होता है उसको कई सारे डेकोरेटिव आर्टिकल्स में उसको शेप किया जाता है, शेप प्रोवाइड किया जाता है, कलरफुल डिज़ाइन की जाती है, पेंट किया जाता है उस पर, ठीक है। तो ये दोनों बातें बिल्कुल सही हैं। थर्ड में कहा गया the centres of production include Rainawari in Srinagar and Anantnag district. तो देखिए ये जो पेपर मैशी है ये कहाँ पर, ये इसका सबसे ज़्यादा अगर प्रोडक्शन होता है वो कहाँ होता है, रैनावारी में होता है और साथ ही साथ अनंतनाग में होता है। तो तीनों ऑप्शन जो हैं वो बिल्कुल सही हैं। तो इसका जो करेक्ट स्टेटमेंट है that is all of the above. तो मतलब सारे के सारे स्टेटमेंट जो अबव दिए हुए हैं वो सही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन में कहा गया pashmina shawl industry is concentrated in dash region. तो अगर पश्मीना शॉल आपने सुना होगा बहुत ही ज़्यादा फेमस शॉल्स हैं, ठीक है। तो ये किस रीजन में सबसे ज़्यादा कंसनट्रेटेड है ये आपको इस क्वेश्चन में बताना है। तो सबसे ज़्यादा जो पश्मीना शॉल है वो कश्मीर में भी बहुत ज़्यादा कंसनट्रेटेड है और लद्दाख में भी बहुत ज़्यादा कंसनट्रेटेड है। तो इसका आंसर हो जाएगा option number D, that is both Kashmir and Ladakh. Next question पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं। इसमें कहा गया which district in Jammu region is famous for its handicraft specially for Basohli paintings. तो देखिए आपको एक ऐसा डिस्ट्रिक्ट बताना है जम्मू के पास, मतलब जम्मू रीजन में एक ऐसा डिस्ट्रिक्ट है जो बहुत ज़्यादा फेमस है बसोहली पेंटिंग के लिए। देखिए बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्म है पेंटिंग का बसोहली पेंटिंग, ठीक है, calico painting and phulkari work. तो इनके लिए कौन बहुत ज़्यादा फेमस है, तो इनके लिए जो बहुत ज़्यादा फेमस है ए ऑप्शन में दिया है अनंतनाग, बी ऑप्शन कठुआ है, सी ऑप्शन लेह है और डी ऑप्शन है बारामूला। तो इसका जो सही आंसर है वो है Kathua, that is option number B. Next question पे आएंगे, क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए, which region is also famous for clay modelling and thangka painting. तो देखिए क्ले मॉडलिंग के लिए और थंका पेंटिंग के लिए जो रीजन बहुत ज़्यादा फेमस है वो है कौन सा, वो है लद्दाख। तो डी ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टेन में देखिए क्या कहा गया, क्वेश्चन टेन में कहा गया है factory at Rambagh is famous for, ठीक है। तो रामबाग में जो फैक्ट्रीज हैं वो किस चीज़ के लिए फेमस है आपको बताना है। तो ये बहुत ज़्यादा फेमस है किसके लिए, सिल्क के लिए, ठीक है। तो सिल्क आपको पता होगा, और जो सिल्क का कल्चर होता है, सिल्क का प्रोडक्शन होता है, that is called sericulture. Question number eleven में कहा गया इन विच ईयर, अब देखिए रामबाग सिल्क फैक्ट्री की बात हो रही थी, रामबाग में जो फैक्ट्री है वो सिल्क फैक्ट्री है, तो आपको बताना है जो रामबाग सिल्क फैक्ट्री आई वो किस ईयर में इस्टेब्लिश की गई थी, ठीक है। तो इलेवेंथ क्वेश्चन में अगर देखा जाए तो 1897 is the correct answer, that is option number C, ठीक है। इसके बारे में एक बात और याद रखिए कि जो इस्टेब्लिश करी है वो महाराजा रणबीर सिंह ने इस्टेब्लिश करी थी, ठीक है। और ये मतलब बहुत बड़ी फैक्ट्री है पूरे वर्ल्ड में अगर देखा जाए तो one of the biggest factory है उस समय की, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है। इसमें देखिए क्या कहा गया, Sports good industry has been established at Miran Sahib located at. तो देखिए स्पोर्ट्स गुड इंडस्ट्री की अगर बात करी जाए तो यह ये कहाँ पे इस्टेब्लिश करी गई थी, तो मीरन साहिब पे इस्टेब्लिश करी गई थी। अब आपको बताना है ये कहाँ पर लोकेटेड है, ठीक है। तो मीरन साहिब कहाँ पर लोकेटेड है ये आपको इस क्वेश्चन में बताना है। तो ए ऑप्शन दिया है अनंतनाग, बी ऑप्शन दिया है Kathua, C option is Leh and D option is Jammu. तो इसका जो सही आंसर है दैट इज़ जम्मू, तो डी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखिए, थर्टीन में क्या कहा गया, एक और बहुत अच्छा और बहुत ही आसान क्वेश्चन है। A modern dash plant has been established at Lethpora Pulwama in 1981। तो देखिए 1981 में एक बहुत इंपॉर्टेंट प्लांट सेटअप किया गया। अब आपको बताना है वो किस चीज़ का प्लांट है, ठीक है। तो लेथपुरा पुलवामा में 1981 में सेटअप हुआ था, इसके बारे में याद रखिएगा। ये कौन सा प्लांट है, तो ए ऑप्शन दिया है वुल प्लांट, बी ऑप्शन दिया है बैट्स का प्लांट है, सी ऑप्शन राइस का प्लांट है और डी ऑप्शन कारपेट का प्लांट है। तो इसका जो सही आंसर है दैट इज़ राइस. तो याद रखिएगा ये राइस का प्लांट है। प्लांट मतलब पेड़ नहीं है, प्लांट मतलब फैक्ट्री की बात यहाँ हो रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है। इसके बाद हमारा आखिरी दो सवाल बचेंगे। इसमें देखिए क्या कहा गया, which industry is been consent considered as backbone of economy for Jammu Kashmir and Ladakh. तो देखिए चैप्टर का नाम ही है industries of Jammu Kashmir and Ladakh. तो ये सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि जो इंडस्ट्री बैकबोन है, ठीक है, इकॉनमी का जो बैकबोन है इन तीन एरियाज का, वो कौन है। तो कारपेट इंडस्ट्री है कि वुड इंडस्ट्री है कि टूरिज्म है कि डिफेंस है। तो इसका जो सही आंसर है वो है टूरिज्म इंडस्ट्री। तो टूरिज्म इंडस्ट्री याद रखिएगा बैकबोन है किसका, जम्मू का, कश्मीर का और साथ ही साथ लद्दाख का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, next question match the column है। ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, एनसीईआरटी का ही क्वेश्चन, मतलब बुक का ही क्वेश्चन है। इसमें कहा गया कारपेट्स है, कांगड़ी मेकिंग है, पेपर मैची है, पश्मीना शॉल है, बसोहली पेंटिंग है। अब आपको इधर से इसको मैच करना है। तो चलिए इसका आंसर हम आपको बता देते हैं कौन किससे मैच होगा। तो देखिए सबसे पहला जो है वो कारपेट्स है। कारपेट्स को आप किससे मैच कर दीजिए, कालीन जो थी दे वर ओल्डेस्ट इंडस्ट्री, ठीक है। इसके बाद कांगड़ी मेकिंग की बात करी जाए तो कांगड़ी मेकिंग जो है वो मैच हो जाएगा विकर विलो से, कश्मीर का फेमस है। इसके बाद पेपर मैची की बात करी जाएगी तो पेपर मैची को आप किससे मैच कर देंगे, unique and exclusive handicraft of, यहाँ पे unique and exclusive handicraft of Kashmir, इससे मैच कर देंगे। इसके बाद पश्मीना शॉल की बात अगर करी जाए, देखिए थोड़ा सा बड़ा हो गया है, पश्मीना शॉल की बात करी जाएगी तो शहतूश, रिंग शॉल और काजियामा, ठीक है, कनिजमा, ठीक है, तो इससे आप इसको मैच कर सकते हैं, मतलब सेकंड से मैच हो जाएगा फोर्थ वाला। इसके बाद बसोहली पेंटिंग की बात करेगी तो लास्ट बचा है बसोहली पेंटिंग, उसमें आप देख सकते हैं बसोहली पेंटिंग जो होगी वो किससे मैच हो मैच हो जाएगी, जम्मू रीजन से वो मैच हो जाएगी। तो इस तरीके से ये हमारा हो जाएगा। तो पहला हम लोग ने मैच किया थर्ड से, दूसरे को मैच किया था फिफ्थ से, तीसरे को मैच किया फोर्थ से, चौथे को अगर देखा जाए तो सेकंड से मैच किया, और अगर लास्ट को देखा जाए तो हम लोग ने फर्स्ट से मैच किया। तो इस तरीके से ये मैच द कॉलम हो जाएगा।
नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन है, इसमें देखिए क्या कहा गया, the ancient and medieval, the ancient and medieval rulers patronise the handicraft and craft work flourished very well during the reign of. तो देखिए हैंडीक्राफ्ट की बात करी जाए या क्राफ्ट की बात करी जाए, ठीक है, तो ये बहुत ज़्यादा फ्लरिश हुए, लेकिन किसके रेन में सबसे ज़्यादा फ्लरिश हुए, तो जैन उल आबदीन, ठीक है, याद रखिएगा एक नाम जैन उल आबदीन, A B D I N, ठीक है, इनके रेन में सबसे ज़्यादा ये दोनों चीज़ें फ्लरिश हुई हैं। फ्लरिश मतलब बहुत ज़्यादा बड़ी हैं, बहुत ज़्यादा अच्छे दिन रहे हैं इनके, ठीक है, तो हैंडीक्राफ्ट के और साथ ही साथ क्राफ्ट इंडस्ट्रीज़ के। लास्ट क्वेश्चन है, इसमें कहा गया Rambagh silk factory was established in year dash. तो अभी हम लोग ने रामबाग सिल्क फैक्ट्री की बात करी थी और ये कब एस्टैब्लिश हुई थी, तो ये एस्टैब्लिश हुई थी 1897 में। तो ये आपको डेट भी याद रखनी है और ये सारी चीज़ें याद रखनी है। तो ये कुछ क्वेश्चंस थे, अप्रॉक्सीमेटली 15 टू 16 क्वेश्चंस थे। अगर आपने इतना प्रिपेयर कर लिया तो आपका पूरा चैप्टर इससे प्रिपेयर हो जाएगा, आपको और बाहर प्रिपेयर करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो ये हमारे कुछ क्वेश्चंस थे जो आपको प्रिपेयर करना, जो आपको समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और बाकी के जितने भी एमसीक्यूज़ हैं इस, इस किताब के, चाहे वो एसएसटी के हिस्ट्री हो, सिविक्स हो, ज्योग्राफी हो, वो प्लेलिस्ट में अटैच कर दिया गया है। आप लोग प्लेलिस्ट पे जाइए, प्लेलिस्ट में सर्च करिए और सर्च करके सारा अपना रिवीजन अच्छे से कर लीजिए। तो आज के लिए फ़िलहाल इतना ही रखते हैं। Thank you very much, good bye, जय हिंद।